दोस्तों trending tech zone YouTube channel पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। सो गाइज, आज का वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप में कीबोर्ड में रहने वाला जो रूपी साइन है उस रूपी साइन को कैसे यूज़ कर सकते हैं आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप पे। सो गाइज, जानने के लिए इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखना। सो नमस्कार दोस्तों, मैं रौनक और फिर से स्वागत करता हूँ आपको मेरे YouTube channel trending tech zone पे। So guys, without wasting any more time, let's start this video with lots of fun. Guys, before start this video, I want to say something guys. If you're facing my channel and don't subscribe my channel, so इस वीडियो के नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसको प्रेस करके साइड में जो घंटे का ऑप्शन है उसको भी ज़रा हिला दो। So press the bell icon and be the first one to watch my future videos. अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर चुके हैं तो साइड में रहने वाला वो बेल आइकन आप ज़रूर दबा देना, क्योंकि आप जब भी बेल आइकन को दबाएंगे तो मेरे हिसाब से भेजा गया हर एक वीडियो का पहले व्यूअर्स आप हो सकते हैं। सो गाइस, इसको दिखाने के लिए आपको क्या करता हूँ, मैं मेरा लैपटॉप स्क्रीन पे ले जाता हूँ। तो चलिए लैपटॉप स्क्रीन पे चलते हैं।
सो गाइज, आ गया हूँ मैं मेरा लैपटॉप स्क्रीन पे एंड इधर से आपको किधर ले जाऊँगा तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आप आपके सर्च बटन पे जाइए। मैं विंडोज़ एट पॉइंट वन यूज़ करता हूँ, इसके वजह से मेरा सर्च इंजन इधर अलग से है। अगर आप एक अगर आप विंडोज़ सेवन या विंडोज़ टेन यूज़ करते हैं तो स्टार्ट बटन में क्लिक करके आप ये सर्च कर सकते हैं। तो सबसे पहले सर्च बटन में जाओ। सर्च बटन में जाने के बाद इधर आप सर्च कर दो कि लैंग्वेज। तो लैंग्वेज सर्च करने के बाद आप ये रीजन एंड लैंग्वेज सेटिंग में क्लिक कर दीजिए। जब भी आप क्लिक करेंगे, इधर क्लिक करने के बाद आप इधर ऐड लैंग्वेज सेक्शन में जाइए। ओके, ऐड लैंग्वेज सेक्शन में क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद इधर आपको इंग्लिश में आना होगा। ओके, इंग्लिश में आने के बाद इंग्लिश में जब भी आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इधर मेरा इंग्लिश में आने के बाद इधर मैं सेट कर चुका हूँ इंग्लिश इंडिया। सो आप इंग्लिश इंडिया में ये जो वाला जो ऑप्शन है इसमें आप क्लिक कर देना। ठीक है, क्लिक करने के बाद आप तुरंत ही उधर से बैक चले आइए। ओके, ब्लैक बैक आने के बाद आप आ, आ जाइए आपके मेन जो स्क्रीन है डेस्कटॉप में, उधर आप आ जाइए। उसके बाद आपको आ, करना क्या है, उसके बाद आप आपके स्टार्ट बटन, यानी कि मेरा जो ये वाला जो सेक्शन है ये मेरा साइट पे है, आपको इधर नीचे में दिख जाएगा। इधर आप देख सकते हैं इंग्लिश जी ई एन जी एक ऑप्शन है, इसको आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद इस तरह से एक विंडो आपके सामने आ जाएगा। उसके बाद आपको नीचे जो ऑप्शन है इंग्लिश इंडिया, इसमें आपको क्लिक कर देना पड़ेगा। ओके, जब भी आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद मैं मेरा जो नोटपैड है उसको ओपन कर लेता हूं। चलिए एक नोटपैड ओपन कर लेता हूं। करने के बाद इसको बड़ा कर देता हूं।
एंड uh, आप इधर देख सकते हैं मेरा इधर कुछ भी लिखा नहीं है। एंड uh, आप इधर प्रेस करना ऑल्ट कंट्रोल एंड फोर। देखिए ऑल्ट कंट्रोल फोर जब भी आप प्रेस करेंगे रूपी का साइन ऑटोमेटिकली आते जाएगा। सो गाइस इस तरह से आप आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप कीबोर्ड में रहने वाला रुपीज जो साइन है वो आप यूज कर सकते हैं।
अगर इस वीडियो का ट्रिक्स अगर पसंद आए तो इस वीडियो को ज़रूर एक थम्स अप करना और शेयर करना उस फ्रेंड के साथ जो कि नहीं जानते हैं कि कैसे आप आपके लैपटॉप या डेस्कटॉप में रहने वाला रूपी साइन को आप बहुत ही आसान तरीके से यूज़ करने वाले हैं विदाउट डाउनलोडिंग एनी एप्लीकेशन या एनी सॉफ्टवेयर। जाते जाते एक ही बात बोलूंगा यार, आओ मेरे चैनल पे ले जाओ ज्ञान और जपो Trending Tech Zone बाबा के नाम। सो गाइस टिल then, जय हिंद, वंदे मातरम। सो नमस्कार दोस्तों, stay stay with my channel and see you my next video.